अभी तक आपने देखा कि कैसे अनामी सुधा को वापस लाल महल में ले आती है, जहां सुधा की कोशिश है कि अनामी के साथ झूठा प्यार जताकर उसे सतरूपा के खिलाफ इस्तेमाल कर सके। Star Plus के शो Rishton Ka Chkravyuh में अब तक आपने देखा कि सुधा को इस्तेमाल करना आसान नहीं होगा। इससे तंग आकर अनामी अब बड़े सीक्रेट प्लान पर काम कर रही है। इस बीच सतरूपा और सुधा में हो चुकी है अच्छी दोस्ती। इससे अनामी को और बुरा लग रहा है कि जिस सतरूपा के खिलाफ सुधा को लाल महल में लाया गया, वह सुधा सतरूपा के ही करीब हो गई। अनामी इस बैकफायर को बर्दाश्त नहीं कर पा रही। इसी की जलन के मारे अनामी उलझ जाएगी सुधा के साथ और दोनों के बीच हो जाएगी गर्मा-गर्म तकरार। क्या इस झगड़े का मतलब समझ जाएगी सतरूपा? क्या अनामी की सुधा पर की गई मेहनत हो जाएगी बेकार और सुधा बजाय इस्तेमाल होने के कर देगी अनामी के खिलाफ बैकफायर? क्या सतरूपा खेल समझने के बाद सुधा को कर लेगी अनामी के ही खिलाफ? यह तो आपको आने वाले एपिसोड में ही पता चलेगा। लेकिन यह तय है कि Rishton Ka Chkravyuh का आने वाला एपिसोड होगा ट्विस्ट और टर्न से भरपूर। न्यूज रूम से आकाश की रिपोर्ट। सीरियल से जुड़ी इसी तरह की खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Hindi Dawk.